हेलो दोस्तों, मैं हूं डी आर एक्स आशिक इलाही और आप देख रहे हैं True Medical. आज हम रिव्यू करेंगे zioral syrup के ऊपर। zioral syrup को हम बच्चों के लिए यूज़ करते हैं। आज की video में आपको कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी zioral syrup की। इस सिरप को कौन सी कंडीशन में यूज़ किया जाता है और डोज कब और कैसे लेनी है, कितने एज के बच्चे को दे सकते हैं और किन किन बातों को ध्यान में रखते हुए zioral syrup को लेना है ताकि किसी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट ना हो। तो कंप्लीट जानकारी मिल जाएगी आज के इस video में, तो video को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो चैनल को subscribe कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे, क्योंकि हम सभी मेडिसिन को बहुत ही अच्छे तरीके से समझाते हैं। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। Zioral syrup एफडीसी कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और हंड्रेड एम एल का इसका ये सिरप होता है। एम आर पी इसका सेवेंटी फोर रुपये होता है और इसके अंदर एक साल्ट होता है जिंक ग्लूकोनेट। अब बात करते हैं इसके कुछ बेनिफिट के बारे में। Zioral एक स्टैंडर्ड सिरप है जिसे हम कई तरीके से यूज़ करते हैं और मोस्टली डॉक्टर इसे बच्चों में डायरिया होने पर यूज़ करते हैं। अगर किसी बच्चे को लूज मोशन की शिकायत है, बच्चे के पेट में बिल्कुल पानी सा हो गया है, थोड़ा बहुत खाते ही बच्चा बार बार स्टूल करता है, तो ऐसी कंडीशन में zioral syrup को यूज़ कर सकते हैं। इसका रिजल्ट इतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है, दो तीन बार डोज देने से ही बच्चे को तुरंत आराम मिलना शुरू हो जाता है। डायरिया के ट्रीटमेंट में zioral syrup सबसे ज़्यादा इफेक्टिव होता है। इसके अलावा zioral syrup के और भी बेनिफिट्स होते हैं। इसमें जिंक मिला होता है जो कि इम्यूनिटी को बूस्ट करने में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। Zioral syrup इम्यूनिटी के डेफिशिएंसी को भी बहुत अच्छे से ठीक कर देता है और ये बेस्ट न्यूट्रिशन है उनके लिए जिन्हें कार्डियक, डायबिटिक, ट्यूबरकुलर या फिर रूमेटिक इस तरह की कोई बीमारी है तो उनके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ऐसी कंडीशन में भी zioral syrup बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। और इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन में भी zioral syrup को ईजिली यूज़ करते हैं। रेस्पिरेटरी मतलब गले में चुभन होती है या फिर सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, थ्रोट में सूजन आ जाती है, ऐसी कंडीशन में भी zioral syrup को ईजिली यूज़ करते हैं। और कोई इंजरी हो जाती है, मतलब चोट लग जाती है, घाव हो जाता है, ऐसी कंडीशन में भी zioral syrup को ईजिली यूज़ करते हैं। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब बात करते हैं डोज के बारे में। आप इसे पाँच साल तक के बच्चे को आराम से दे सकते हैं। डायरिया में छः मंथ के बच्चे तक ढाई एम एल एक टाइम चौदह दिन तक देना है और सिक्स मंथ से ऊपर फाइव एम एल एक टाइम चौदह दिन तक देना है।
बाकी एक्यूरेट डोज बच्चे की एज और उसका वेट चेक करके दी जाती है, तो बेटर डोज के लिए आप डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो ये थे इसके कुछ डोज। अब बात करेंगे प्रिकॉशंस यानी सावधानियाँ। zioral syrup की ओवरडोज ना लें और किसी भी मेडिसिन को यूज़ करने से पहले एक बार उसकी एक्सपायरी चेक कर लें। तो ये थे इसकी कुछ प्रिकॉशंस। अब बात करेंगे साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो बच्चे को वोमिटिंग हो सकती है, स्टमक पेन हो सकता है, इस तरह का कभी-कभी साइड इफ़ेक्ट सामने आ जाता है। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। तो ये थी zioral syrup से रिलेटेड कुछ जानकारी। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नई वीडियो के साथ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।